Hello everyone, I hope each one of you is keeping safe. तो हम सेकंड सेकंड पार्ट अब लेकर आए हैं Cell Chapter की वीडियो का, Cell वॉल। हमने स्टार्टिंग में ये वाली चीज़ देखी थी कि वेरियस कंपोनेंट्स क्या होते हैं Cell के, nucleus, cell wall, cell membrane, cytoplasm. तो अब हम Cell वॉल से स्टार्ट करेंगे। Cell वॉल क्या होती है, फिर धीरे-धीरे हम सारे कंपोनेंट्स कवर करेंगे। अगर किसी ने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां जाके देख सकते हैं। सेकंड पार्ट तभी आपको ज़्यादा क्लियर होगा जब आप फर्स्ट पार्ट समझ लेंगे, ठीक है। तो Cell वॉल क्या होती है, अब मैंने आपको पिछली वीडियो में ये वाली बात समझाई थी कि Cell वॉल सिर्फ प्लांट सेल्स के पास होती है, एनिमल Cell के पास, एनिमल Cell के पास Cell वॉल नहीं होती, ठीक है। लास्ट में हम एक डिफरेंस भी पढ़ेंगे between plant cell and animal cell, but पहले अगर हम ये सब पार्ट्स पढ़ लेंगे तो ज़्यादा आसानी होगी। Next is it is rigid covering made up of cellulose. अब एक क्वेश्चन एमसीक्यू में बन जाता है कि Cell वॉल किससे बनी होती है, Cell वॉल सेलुलोज से बनी होती है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन या fill in the blanks type आ सकता है आपका, ठीक है। साथ साथ मैं आपको क्वेश्चंस भी बताती जाऊंगी कि इनमें से कौन से शॉर्ट क्वेश्चंस या एमसीक्यू क्वेश्चंस बन सकते हैं। Next is it provides structural strength to the plants. Cell wall क्या करती है, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, यानी एक जो प्लांट स्ट्रक्चर है उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है cell wall. When a living cell loses water, there is shrinkage of content of a cell away from the cell wall, और इसी प्रोसेस को प्लाज्मोलिसिस बोलते हैं। क्या होता है, हमने पिछली बार भी ये पढ़ा था जिसमें हमने बोला था कि हाइपरटोनिक जब सोल्यूशन हो जाता है तो जो Cell है वो लूज कर देता है, पानी निकल जाता है उसमें और Cell श्रिंक हो जाता है, ठीक है। जब ये वाला प्रोसेस एक लिविंग Cell प्लांट Cell में हो रहा होता है तो इसी प्रोसेस को एक नाम दिया जाता है, स्पेशल नेम दिया जाता है प्लाज्मोलिसिस, ठीक है। तो प्लाज्मोलिसिस क्या होता है, जब कोई प्लांट Cell का जो Cell है वो पानी को लूज कर दे और श्रिंक हो जाए, ठीक है, तो इस प्रोसेस को प्लाज्मोलिसिस बोलते हैं। The cell wall permits the cell to withstand very dilute external media without bursting. Thus, the cells can withstand much greater changes in the surrounding medium than the animal cell. वो ये कह रहे हैं कि क्या है, एनिमल Cell में क्योंकि Cell वॉल नहीं है, मान लो ये आउटर मोस्ट लेयर है Cell वॉल, वो नहीं है एनिमल Cell में, तो वो जल्दी बर्स्ट हो जाएंगे। कोई भी अगर डिस्टर्बेंस आ जाए उनके आसपास एक्सटर्नल मीडिया में, कोई कैसी भी डिस्टर्बेंस आए तो जल्दी अगर वो डिस्टर्बेंस उनको जाके पर, वो कर रही है, अट्रैक्ट कर रही है, तो वो जल्दी बर्स्ट अप हो जाएंगे। लेकिन एनिमल प्लांट Cell में क्योंकि Cell वॉल एक आउटर मोस्ट कवरिंग, एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ कवरिंग होती है, इसीलिए अब उनके मीडियम में अगर थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस होती है तो वो बर्स्ट आउट नहीं करते जल्दी से। सो ये एडवांटेज मिल जाती है प्लांट सेल्स को over animal cells. Second part, third part हम पढ़ेंगे न्यूक्लियस के बारे में। सबसे पहले हमने क्या किया था, Cell वॉल किया था, और उससे पहले पिछली वीडियो में हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन किया था।
पिछली वीडियो में प्लाज्मा मेम्ब्रेन कवर हो गया था। इस वीडियो में हम Cell वॉल से स्टार्ट हुए थे, Cell वॉल कर लिया हमने, और अब हम न्यूक्लियस की बात करेंगे, फिर ये सारे पार्ट्स करेंगे। न्यूक्लियस, अब न्यूक्लियस क्या होता है? हर Cell में एक सेंट्रल पार्ट होता है, हर Cell में एक central dark spherical dot like structure होता है, ठीक है, उसको न्यूक्लियस बोलते हैं। अब वो स्फेरिकल भी हो सकता है और हल्का सा ओवल शेप भी हो सकती है, ठीक है। तो एकदम सेंट्रल पार्ट होता है जिसे हम न्यूक्लियस बोलते हैं। और न्यूक्लियस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सिग्निफिकेंट पार्ट होता है किसी भी Cell का। Chromatin material present in the nucleus gets organised into chromosomes. अब क्रोमोसोम्स क्या होते हैं? क्रोमैटिन मटेरियल मतलब जहाँ क्रोमोसोम्स या मेन जो मटेरियल, uh, पहले हम समझते हैं क्रोमोसोम्स क्या होता है, फिर मैं क्रोमैटिन मटेरियल बताऊंगी। तो क्रोमोसोम्स क्या है, कुछ एक्स कुछ मीडियम होता है न्यूक्लियस में प्रेजेंट जो हेल्प करता है हमें एक सॉर्ट करने के लिए। मतलब जैसे आपने देखा होगा कि हमारी रिजेम्बलेंस हमारे पेरेंट्स से, हमारी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे पेरेंट्स से मैच करती है, ठीक है। अगर आप डीएनए देखें तो डीएनए हमारा पेरेंट्स का हमसे हमसे मैच करेगा। ये डीएनए क्या है, ये एक ऐसा छाप है जो हम में भी है और हमारे पेरेंट्स में भी है, ठीक है, जो हमारी पहचान करवाता है कि हम उन्हीं के, उन्हीं से रिलेटेड है। तो इसको क्या बोलते हैं, डीएनए। और ये डीएनए कहाँ प्रेजेंट, कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, क्रोमोसोम्स में, ठीक है। तो chromosomes are made up of DNA and protein. Direct question बनता है, क्रोमोसोम्स किन दो चीज़ों से बना होता है, एक तो डीएनए होता है, डीएनए की फुल फॉर्म होती है deoxy ribonucleic acid, deoxy ribonucleic acid, ये होता है हमारा डीएनए, ठीक है। और डीएनए क्या स्टोर करता है, it stores information of inheritance of features from parents to the next generation. ये चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि डीएनए क्या करता है, वो इन्फॉर्मेशन स्टोर करता है जो बताता है कि हमारे पेरेंट्स और हमरे हम में रिजेम्बलेंस है। तो डीएनए क्या हुआ, बेसिक इंफॉर्मेशन स्टोरेज यूनिट हो गई ना, ठीक है। और कहाँ से प्रेजेंट है, क्रोमोसोम्स में। क्रोमोसोम किस किस चीज़ों से बने हैं, डीएनए और प्रोटीन से। अब डीएनए के अंदर एक पर्टिकुलर चीज़ होती है जिसे बोलते हैं genes, G E N E S, spelling देख लो, ये पहनने वाली जीन्स नहीं है, जी ई एन ई एस। अब ये क्या है, डीएनए का फंक्शनल सेगमेंट। फंक्शनल सेगमेंट मतलब बहुत सारे जब जीन्स मिल गए, मान लो इसको मैं ऐसे शो कर देती हूँ, ये हो गया एक सेगमेंट, ये हो गया दूसरा सेगमेंट, ये हो गया तीसरा सेगमेंट, ऐसे बहुत सारे सेगमेंट्स जब कंबाइन हुए तो एक लंबी सी चेन बनी जिसे हमने डीएनए बोला।
ठीक है, तो डीएनए की सबसे छोटी इकाई क्या हो गई, सबसे छोटी फॉर्म क्या हो गई, जीन्स हो गई ना। तो functional segment of DNA is called genes. Nucleus contains a double membrane. अब न्यूक्लियस की बात हो रही है, हमने डीएनए की बात कर ली सारी, डीएनए की फुल फॉर्म देख ली, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। ये हो गया आपके लिए, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो। अगेन I would recommend कि आप वीडियो पॉज करके नोट्स लिखें, क्योंकि उससे आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा होएगी। बट जो मेरे जैसे आलसी लोग हैं और स्क्रीनशॉट से काम चलाना चाहते हैं वो कर सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। Nucleus contains a double membrane. तो न्यूक्लियस में क्या होता है, एक डबल मेम्ब्रेन होता है। बच्चे अब हम हर चीज़ की ये ज़रूर पढ़ेंगे कि कौन से ऐसे सेल के कंपोनेंट्स हैं जिनमें सिंगल मेम्ब्रेन यानी सिंगल कवरिंग होती है, किनमें डबल मेम्ब्रेन है यानी डबल कवरिंग होती है, और कुछ ऐसे होंगे जिनमें मेम्ब्रेन होगी ही नहीं, यानी जिनमें कवरिंग होगी ही नहीं। अगर ये सेल है तो खाली सेल होगा, इसकी येलो और जो रेड वाली कवर है वो नहीं होगी। ठीक है, तो हम पढ़ रहे हैं न्यूक्लियस के बारे में। न्यूक्लियस की डबल मेम्ब्रेन होती है। ठीक है, डबल मेम्ब्रेन होती है। ये आपका असर्शन रीजनिंग क्वेश्चन में भी बन सकता है या फिर वो किसी तरह भी पूछ सकते हैं। अब क्या है न्यूक्लियस, कईयों में क्या होता है, कईयों में सिर्फ न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, सेल के अंदर न्यूक्लियस तो प्रेजेंट है ही है, और कईयों में न्यूक्लियस के अलावा कुछ एक्स्ट्रा कंपोनेंट जिन्हें हमने क्या बोला, जिन्हें हमने सेल ऑर्गेनलीज बोला, वो भी प्रेजेंट होते हैं। यानी सेल के बाकी पार्ट्स, न्यूक्लियस और सेल मेम्ब्रेन, प्ला-, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अलावा बाकी पार्ट्स, ठीक है, तो जिनमें ये बाकी पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं ऐसे सेल को यूकैरियोटिक सेल बोलते हैं। मैंने बोला कि न्यूक्लियस तो सब में प्रेजेंट होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन सब में प्रेजेंट होती है, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे जो सेल के पार्ट्स हैं, एक्सटर्नल पार्ट्स, वो जिनमें प्रेजेंट होते हैं उन्हें यूकैरियोटिक सेल बोलते हैं। लेकिन कुछ ऐसे प्रिमिटिव या सिंपल सेल्स होते हैं जिनमें सिर्फ न्यूक्लियस और सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होते हैं और कुछ भी एक्स्ट्रा सेल ऑर्गेनलीज नहीं प्रेजेंट होते। ऐसे सेल को प्रोकैरियोटिक सेल बोलते हैं। तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल के बीच का डिफरेंस आ जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल्स क्या हैं, these are generally small in size, size में क्या है, रिलेटिवली छोटे हैं, और जो यूकैरियोटिक सेल्स हैं जनरली लार्ज होते हैं साइज में। डायरेक्ट डिफरेंस लिखना आ जाता है, ये लो अगर आपको डायरेक्ट स्क्रीनशॉट लेना है तो प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल का ये है 4 पॉइंट्स प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल के। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम, फर्स्ट पॉइंट समझ आ गया I hope. Nuclear region is not well defined. अब इसमें कोई वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता, बट यहाँ से ये बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बच्चों को लगता है कि प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस ही नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है, न्यूक्लियस तो है लेकिन वेल डिफाइंड नहीं है, एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस की बाउंड्री है, है ना, तो वो क्लियरली डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है, लेकिन न्यूक्लियस तो है।
ठीक है, and is not bounded by nuclear membrane. जो न्यूक्लियर की आउटरमोस्ट कवरिंग है वो नहीं है। न्यूक्लियस तो है लेकिन ये जो येलो वाली ये आउटरमोस्ट कवरिंग होती है ये नहीं है। और यहाँ यूकैरियोटिक Cell में क्या है, nuclear region is well organised and bounded by nuclear membrane. Nuclear region organised है और उसके आस में ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, जैसे मैंने यहाँ दिखाया, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मतलब outermost covering. Next is single chromosome is present. हमने क्रोमोसोम्स क्या पढ़ लिया, बेसिक जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है वो क्रोमोसोम्स में स्टोर होती है क्योंकि क्रोमोसोम्स में डीएनए होता है। ठीक है, तो इसमें क्या है, सिंगल क्रोमोसोम, एक ही क्रोमोसोम प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ यूकैरियोटिक Cell में more than one chromosome is present. अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो ह्यूमन बींग्स में 46 क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं और क्रोमोसोम्स हमेशा पेयर में होते हैं, तो अराउंड 23 पेयर्स हो गए ना, अराउंड क्या एग्जैक्टली 23 पेयर्स हो गए, 23 पेयर्स प्रेजेंट होते हैं। नंबर में बात करें तो 46 नंबर। ठीक है, ये ह्यूमंस की बात कर रही हूँ। आगे बढ़ते हैं, न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियोलस क्या है, न्यूक्लियस के अंदर भी एक सेंट्रल पार्ट होता है, न्यूक्लियस के अंदर भी एक सेंट्रल पार्ट होता है जिसे न्यूक्लियोलस बोलते हैं। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे क्योंकि इतना है नहीं हमारे उसमें। अगर आप देखें तो Cell सबसे छोटा पार्ट हुआ, फिर उससे छोटा भी उसका सेंट्रल पार्ट न्यूक्लियस हुआ। अब मैं बोल रही हूँ कि न्यूक्लियस के ऊपर भी एक सेंट्रल पार्ट है जिसे न्यूक्लियोलस बोलते हैं, तो हम इससे ज़्यादा नहीं जाएँगे, नहीं तो बहुत कन्फ्यूजन हो जाएगी। आप बस ये समझ लो कि सेंट्रल पार्ट क्या है, न्यूक्लियोलस। ये न्यूक्लियोलस इनमें एब्सेंट होता है और यहाँ पे न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है। Next is membrane bound cell organelles. Membrane bound मतलब एक पर्टिकुलर कवरिंग जो होती है Cell ऑर्गेनलीज में वो एब्सेंट होती है, तो मेम्ब्रेन बाउंड Cell ऑर्गेनलीज यहाँ पे एब्सेंट होते हैं और यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। अब एग्जाम्पल देख लो, यहाँ एग्जाम्पल है bacteria and blue green algae, direct examples भी आ जाते हैं कभी-कभी। और यहाँ पे एग्जाम्पल्स प्लांट हो गया, एनिमल्स हो गया और फंगाई। अब फंगाई में काफ़ी बार कंफ्यूजन होती है, तो फंगाई प्रोकैरियोटिक नहीं है, यूकैरियोटिक है। ठीक है, याद रखना यूकैरियोटिक Cell है। आगे बात करते हैं हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को शॉर्ट में ई आर भी बोल देते हैं। अब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है क्या? It is a large network of membrane bound tubes and vesicles. एक बड़ा सा जाल टाइप है जिसमें बहुत सारी ट्यूब्स हैं, बहुत सारी वेसिकल्स हैं। वेसिकल्स मतलब मैंने बताया था पाइप्स जैसे, ठीक है। तो एक लार्ज नेटवर्क है जिसमें बहुत सारे ट्यूब्स और वेसिकल्स हैं। अब endoplasmic reticulum is present in all cells except prokaryotic cells. अब प्रोकैरियोटिक सेल्स मैंने आपको समझा दिया एकदम सिंपल सेल्स हैं, इसलिए उनमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम तो नहीं होता, ठीक है। और आरबीसीज, जो मैमल्स के आरबीसीज होते हैं, रेड ब्लड सेल्स होते हैं, उसमें भी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं होता, ठीक है। तो ये वाला एक्सेप्शन हो जाता है क्योंकि प्रोकैरियोटिक सेल्स तो सिंपल है, मैंने बता दिया कि प्रोकैरियोटिक Cell में ये सब मेम्ब्रेन ब्राउन ये सब जो मेम्ब्रेन बाउंड Cell organelles हैं वो नहीं होते। लेकिन आरबीसीज, रेड ब्लड सेल्स, ऐसे एक स्पेशल सेल्स हैं जो ह्यूमन बींग्स में होते हैं, लेकिन फिर भी ह्यूमन बींग्स क्या मतलब सारे मैमल्स में होते हैं, लेकिन फिर भी उनमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं होता। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये पॉइंट आपके एमसीक्यू क्वेश्चन में आ सकता है अगर पेपर मुश्किल बनता है तो, ठीक है। और ये आपके एनसीईआरटी में भी दिया हुआ। अब हम दो टाइप के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ेंगे। जैसे कि मैंने बताया था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के दो टाइप्स होते हैं। First is rough endoplasmic reticulum या फिर R E R, second is smooth endoplasmic reticulum या फिर एस ई आर, ठीक है। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रफ क्यों बोला हमने इसको? क्योंकि इसमें राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं इसके सरफेस पे। मान लो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मैंने बनाया, अब इसके सरफेस पे यहाँ पे राइबोसोम्स अटैच्ड हैं और इन राइबोसोम्स की वजह से ही इनका एक रफ सा टेक्सचर आ गया, इसलिए इनका नाम पड़ गया रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये क्या है, अब इनका फंक्शन अगर आ जाए तो it is a site of protein synthesis. यहाँ पे क्या होता है, प्रोटीन की सिंथेसिस रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होती है। और या फिर अगर राइबोसोम्स भी आप लिखना चाहें तो राइबोसोम्स भी लिख सकते हैं, क्योंकि सेम बात है, क्योंकि प्रोटीन की सिंथेसिस हुई किसकी वजह से, राइबोसोम्स की वजह से, ठीक है। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर ribosomes are a site of protein synthesis. आगे बढ़ते हैं, smooth endoplasmic reticulum. Smooth endoplasmic reticulum, again इसको स्मूथ क्यों बोला गया, क्योंकि इसमें राइबोसोम्स अटैच नहीं है, सरफेस के साथ राइबोसोम्स अटैच नहीं है, इसलिए स्मूथ बोला। इट, इसकी इंपॉर्टेंस क्या थी, प्रोटीन की सिंथेसिस। सिंथेसिस मतलब प्रोटीन्स बनते हैं इनसे, ठीक है। यहाँ पे प्रोटीन्स बनते हैं, ये प्रोटीन्स बनने में हेल्प करता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। लेकिन यहाँ एस ई आर क्या हेल्प करता है, लिपिड्स और फैट्स की सिंथेसिस में। तो S E R helps in synthesis of lipids and fats. आगे बढ़ते हैं, next function, S E R also helps in detoxification of poisons and drugs. अब होता क्या है, मान लो कि किसी तरह कोई भी एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से या इंटरनल फैक्टर की वजह से बॉडी में पॉइजन्स या ड्रग्स आ गए, ठीक है, Cell के अंदर मान लो Cell के अंदर पॉइजन या ड्रग आ गया, एक पर्टिकुलर Cell की बात कर रही हूँ मैं, तो होगा क्या, ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम उस जो पॉइजन या ड्रग है उसको बाहर निकालने में हेल्प करेगा। This is the function of smooth endoplasmic reticulum. So ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, और इससे ऊपर है ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आगे बढ़ते हैं, अब एक शॉर्ट, एक छोटा सा चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए, मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस क्या होता है। Membrane biogenesis, proteins and lipids synthesized in endoplasmic reticulum held in Help in building the cell membrane. अब ये जो प्रोटीन्स और लिपिड सिंथेसाइज हुए इसी से सेल मेम्ब्रेन बिल, बिल होती, बिल्ड होती है, I am sorry, ठीक है। तो इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Membrane biogenesis. दोबारा एक्सप्लेन करती हूँ। मैंने बोला कि प्रोटीन्स और लिपिड्स, देखो प्रोटीन्स का सिंथेसाइज हुए, प्रोटीन्स हमारे आर ई आर में सिंथेसाइज हुए, लिपिड्स कहाँ हुए? एस ई आर में सिंथेसाइज हुए। मतलब ई आर में ऐसे ही बोल सकते हैं जनरली, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ये दोनों चीज़ें सिंथेसाइज हुई और ये दोनों चीज़ें मिल के सेल मेम्ब्रेन बनाने में हेल्प करती हैं। और ये वाला पूरा प्रोसेस क्या कहलाता है? Membrane biogenesis. I am sure अगर आप दो बार वीडियो ये वाली पूरी देख लेंगे ना तो आपको एक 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 चीज़, एक एक लाइन समझ आ जाएगी और चैप्टर साथ के साथ लर्न हो जाएगा। बच्चे बायो के चैप्टर्स में समझने के साथ साथ कुछ आपको लर्न भी करना पड़ता है, ठीक है। तो वो कोशिश करो कि आप लिख के लर्न करो या दो बार वीडियो देखो, तीन बार, जैसे भी आपको हेल्प होता है लर्न करने में, ठीक है। तो वैसे आप लर्न करो इनको। So next are other functions of endoplasmic reticulum. It serves as a channel for the transport of, from transport of material, for होना चाहिए, for transport of material between cytoplasm and nucleus. तो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के बीच में जो मटेरियल ट्रांसफर होता है, साइटोप्लाज्म से न्यूक्लियस की तरफ और न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म की तरफ, जो मटेरियल ट्रांसपोर्ट होता है उसमें कौन हेल्प करता है? उसमें ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हेल्प करता है। Next is provides mechanical support, again strength provide करता है साइटोप्लाज्म को। तीसरा release and uptake of calcium ions. तो कैल्शियम आयंस चाहिए होते हैं सेल को, कैल्शियम आयंस चाहिए होते हैं सेल को during muscle contraction and relaxation. तो ये वाले जब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती हैं या रिलैक्स होती हैं, बॉडी की कोई भी मसल्स जब कोई काम कर रही हैं तो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती हैं, इस वाले केस में कैल्शियम आयंस की रिक्वायरमेंट होती है, जिसमें हेल्प कौन करता है? Endoplasmic reticulum. सो इसी के साथ हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम खत्म हो गया। आगे बढ़ते हैं Golgi apparatus. Next cell organelle है हमारी गोल्गी अपरेटस। अब ये जो गोल्गी अपरेटस है ये नाम दिया कैमिलियो गोल्गी ने, ये साइंटिस्ट का नेम है, उसी से नाम आया गोल्गी अपरेटस। सिंपल है। So it is a system of membrane bound vesicles called cisterns. Cisterns क्या है? मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स यानी ट्यूब्स हैं, ठीक है, और बहुत सारी ट्यूब्स मिला के सिस्टर्न कहलाती हैं और ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? गोल्गी अपरेटस में, ठीक है। मेन फंक्शन क्या होता है गोल्गी अपरेटस का? Storage, modification and packaging of cell products. Cell products को स्टोर करना, जब रिक्वायरमेंट है तो थोड़ा बहुत उन्हें मॉडिफाई करना और इसे पैक या स्टैक करके रखना, ये काम होता है गोल्गी अपरेटस का, क्योंकि उसमें बहुत सारी मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स होते हैं, ठीक है। Involve in the conversion of complex sugars to simple sugars. Complex sugars जो होती हैं, कॉम्प्लेक्स शुगर्स मतलब ऐसी शुगर्स जिसे बॉडीज, बॉडी डाइजेस्ट ना कर पाए, ठीक है, वो सिंपल शुगर्स में कन्वर्ट होती हैं, किसके थ्रू? गोल्गी अपरेटस के through. Next is involve in the formation of lysosomes. तो लाइसोसोम्स अभी हम आगे पढ़ेंगे क्या होता है लाइसोसोम्स, लेकिन उनकी फॉर्मेशन में कौन हेल्प करता है? Golgi apparatus. तो ये हमारे गोल्गी अपरेटस के कुछ फीचर्स थे कैमिलो गोल्गी ने डिस्कवर किया। इसमें सिस्टम्स होते हैं, स्टोरेज, पैकिंग एंड मॉडिफिकेशन में हेल्प करता है, कन्वर्जन में हेल्प करता है कॉम्प्लेक्स शुगर को सिंपल शुगर में, और लाइसोसोम्स की फॉर्मेशन में हेल्प करता है गोल्गी अपरेटस। आगे बढ़ते हैं लाइसोसोम्स की तरफ। लाइसोसोम्स क्या होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Lysosomes is surrounded by a single membrane. अब लाइसोसोम्स मैं कह रही थी कि कुछ ऐसे Cell organelles हैं जिनमें डबल मेम्ब्रेन होएगी, कुछ ऐसे हैं जिनमें सिंगल होएगी और कुछ, कुछ ऐसे हैं जिनमें नहीं होगी। तो लाइसोसोम्स में एक सिंगल मेम्ब्रेन यानी सिंगल कवरिंग होती है। It has powerful protein digesting enzymes. बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें क्या होता है, लाइसोसोम्स में बहुत powerful protein digesting enzymes. Enzymes मतलब ऐसे कैटलिस्ट होते हैं, चलो बहुत डिटेल में नहीं जाते, कैटलिस्ट आप आगे पढ़ेंगे अभी आपको नहीं पता, लेकिन एंजाइम्स ऐसे समझ लो कि लाइसोसोम्स में ऐसे कुछ चीज़ें प्रेजेंट होती हैं जिनसे प्रोटीन बहुत जल्दी से डाइजेस्ट हो जाता है, ठीक है। अब होता क्या है, when the cell gets damaged, जब भी, भी कोई Cell डैमेज होता है तो लाइसोसोम्स अपने आप फट जाते हैं and the enzyme digest its own material. अब मान लो एक Cell है, ठीक है, वो डैमेज हो गया, अब Cell, उस Cell का कोई काम नहीं है, तो क्या करेगा, वो Cell निकलेगा, ठीक है। तो इस केस में लाइसोसोम्स आते हैं और लाइसोसोम्स जो ये डैमेज मटेरियल है सबको एनगल्फ कर जाते हैं, ठीक है, खुद ही उसको डिस्ट्रॉय कर जाते हैं, खुद ही अपने Cell को खुद ही डिस्ट्रॉय कर लेते हैं। यही रीज़न होता है कि लाइसोसोम्स को सुसाइड बैग्स बोला जाता है। अपने आप को डिस्ट्रॉय कर लेते हैं ना लाइसोसोम्स, उसी Cell को डिस्ट्रॉय कर लेते हैं जिस Cell में वो होते हैं, इसीलिए लाइसोसोम्स को सुसाइड बैग्स बोला जाता है। Lysosomes are called suicide bags of the cell. ये बात हुई हमारी लाइसोसोम्स की। मैंने इम्पॉर्टेंट बात क्या बताई, इसमें इंपॉर्टेंट प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स है जो टाइम आने पे अपने आप को ही बर्स्ट करके ख़त्म हो जाते हैं, अपने आप को ही डाइजेस्ट कर लेते हैं, इसीलिए लाइसोसोम्स को सुसाइड बैग्स बोलते हैं। डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, why lysosomes are called suicide bags. Next हम आते हैं माइटोकॉन्ड्रिया पे। अब माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया में डबल मेम्ब्रेन यानी दो कवरिंग है। मान लो ये माइटोकॉन्ड्रिया है, उसकी दो कवरिंग है, एक और दो, ठीक है। तो मैंने बताया है, हम धीरे धीरे यही पढ़ रहे हैं कि कई जो Cell organelles हैं उनकी सिंगल कवरिंग है, उनकी डबल और कईयों की ट्रिपल, ट्रिपल नहीं, कईयों की है ही नहीं। तो ये आपको सबका पता होना चाहिए कौन से Cell ऑर्गेनेल की कितनी कवरिंग है, क्योंकि आपके क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। The outermost membrane is porous. अब दोनों मेम्ब्रेन की बात करिए कि जो आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन है, मान लो ये येलो वाली जो मैंने दिखाई हुई है, ये क्या है, पोरस है। पोरस मतलब इसमें होल्स हैं, छोटे छोटे छेद हैं। While the inner membrane is deeply folded. थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देती हूँ।
ये हमारी मान लो यहाँ मैंने बना दिया माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, Cell नहीं है इस बार, ये माइटोकॉन्ड्रिया बनाया, Cell का ही एक छोटा सा पार्ट। अब मैंने इसके अराउंड दो लेयर्स बना दी। जो इनर वाली लेयर है वो क्या है, डीपली फोल्डेड, ऐसे ऐसे फोल्ड्स हैं उसके ऊपर। और जो आउटर मोस्ट लेयर है वो क्या है, पोरस है। जो ये वाली रेड वाली लेयर है इसमें कुछ कुछ होल्स या पोर्स हैं, ठीक है। ये हमने समझाया माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर। अब है क्या इंपॉर्टेंट बात माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, ये जो फोल्ड्स हैं, ये जो मैंने येलो कलर से फोल्ड शो किए हुए हैं, these folds create a large surface area for the synthesis of ATP. ATP क्या है पहले आप समझ लो। एटीपी है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, फुल फॉर्म हो गई एटीपी की, याद होनी चाहिए फुल फॉर्म, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ये क्या है, energy currency of the cell. समझाती हूँ ये बात बच्चे, क्या है, आपने खाना खाया, जब आप खाना खाएंगे तो बॉडी में एनर्जी आएगी और वो एनर्जी एटीपी की फॉर्म में स्टोर हो जाएगी, हो गई स्टोर। अब उसके बाद मान लो आपको बहुत ज़्यादा कुछ फिजिकल वर्क करना है, कोई भी काम करना है जिसमें एनर्जी चाहिए, तो आप बॉडी को बोलो कि भाई एनर्जी निकालो, मुझे काम करना है, आप काम कर रहे हो, तो वो एनर्जी कहाँ से निकलेगी, वो एनर्जी इस एटीपी से निकलेगी। एटीपी आपको वो एनर्जी प्रोवाइड करेगा और उससे आप काम कर पाओगे। तो एटीपी क्या हुआ, एक तरह से करेंसी हो गया ना। जब आप जाते हैं बाज़ार में और कुछ खरीदते हैं तो आपको पैसे देने पड़ते हैं, वो पैसे देते हैं और उसके एक्सचेंज में काम होता है। एग्जैक्टली यहाँ भी यही प्रोसीज प्रोसीजर है कि एटीपी से कुछ एनर्जी निकली, उस एनर्जी से कुछ काम हुआ, ठीक है। तो एटीपी से एनर्जी निकली, इसीलिए एटीपी को energy currency of the cell बोला गया। एटीपी को energy currency of the cell बोला गया। और माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट है एटीपी, है ना, माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी प्रेजेंट है और यही रीज़न है कि माइटोकॉन्ड्रिया को बोला गया power house of the cell. बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है, mitochondria is called power house of the cell. Reason क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया में बहुत सारी एनर्जी प्रेजेंट है एटीपी की फॉर्म में और जब भी बॉडी को एनर्जी रिक्वायर्ड होती है एटीपी के थ्रू निकल जाती है, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, बिजली घर, बिजली घर, जैसे बिजली घर में बहुत सारी बिजली स्टोर्ड होती है, जब जब चाहिए होती है तब तब निकल जाती है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या है, बहुत सारी एनर्जी प्रेजेंट है एटीपी के फॉर्म में और जब जब चाहिए तब तब एनर्जी निकल जाएगी। That is why mitochondria is called power house of the cell. अब क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया का ही अपना क्या है, mitochondria has its own DNA and ribosomes. Mitochondria के पास अपना डीएनए है और अपने राइबोसोम्स हैं। अब क्योंकि अपना डीएनए और अपने राइबोसोम्स हैं माइटोकॉन्ड्रिया के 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 पास, इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया अपना जो प्रोटीन है वो खुद बना सकते हैं। क्योंकि आपको प्रोटीन क्या बताया गया, कहाँ बनते हैं, राइबोसोम्स में, यानी आरईआर में, ठीक है। और डीएनए भी उनके पास अपना है, इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया अपना प्रोटीन बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई माइटोकॉन्ड्रिया की बात। नेक्स्ट Cell organelle पे आते हैं। I am sorry अगर वीडियो बहुत लंबी हो रही है, बट I hope आपको चैप्टर भी साथ साथ में समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट is PLASTIDS. बहुत जल्दी मैं वाइंड अप करूंगी। PLASTIDS क्या है? PLASTIDS सिर्फ प्लांट Cell में प्रेजेंट होते हैं। जैसे हमारी Cell वॉल सिर्फ प्लांट Cell में प्रेजेंट होती है, PLASTIDS भी सिर्फ प्लांट Cell में प्रेजेंट होते हैं। ये डबल मेम्ब्रेन कवरिंग होती है इनकी। अगेन मैं बता रही हूँ, हर किसी की मेम्ब्रेन कवरिंग आपको पता होनी चाहिए, किसकी डबल, किसकी सिंगल और किसकी नहीं है। PLASTIDS दो तरह के होते हैं, ल्यूकोप्लास्ट एंड क्रोमोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट क्या होते हैं? वाइट या फिर कलरलेस PLASTIDS ल्यूकोप्लास्ट होते हैं, ठीक है। जब भी कहीं प्लांट में वाइट या कलर, वाइट या कलरलेस सेम बात है बच्चे यहाँ पे, ठीक है। तो जब भी प्लांट में वाइट कलर दिखेगा, वाइट कलर के PLASTIDS दिखेंगे, तो प्लांट का कलर भी वाइट होगा, तो हम बोलेंगे ल्यूकोप्लास्ट प्रेजेंस है, जिसकी वजह से वाइट कलर है। और जनरली प्लांट्स, फ्लावर्स के अलग-अलग कलर्स होते हैं, बहुत सारे कलर्स होते हैं, और जहाँ अलग-अलग कलर्स प्रेजेंट होते हैं वहाँ पे क्रोमोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। क्रोमो, क्रोमो वर्ड आता है क्रोमा से, और क्रोमा वर्ड का मतलब होता है कलर। तो जहाँ जहाँ कलर प्रेजेंट होता है वहाँ वहाँ हम बोलते हैं कलर्ड PLASTIDS प्रेजेंट है, जिनकी वजह से कलर आ रहा है। अब यही बात आ जाती है PLASTIDS में जो ग्रीन कलर होता है, ग्रीन कलर किसकी वजह से होता है? क्लोरोफिल की वजह से होता है। और क्लोरोफिल जिनमें प्रेजेंट होता है उनमें क्रोमोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो उनमें क्या प्रेजेंट होता है? एक सेकेंड, सो उनमें क्रोमोप्लास्ट नहीं होना चाहिए, यहाँ वर्ड होना चाहिए, उनमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, उनमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। ये एक तरह का क्रोमोप्लास्ट ही है, बट स्पेसिफिकली क्योंकि इसमें ग्रीन कलर है तो ग्रीन कलर क्लोरोफिल से आता है, तो नाम भी मिलता जुलता होना चाहिए, इसलिए उनमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो हम बोलेंगे जो प्लांट्स में ग्रीन कलर होता है क्लोरोफिल की वजह से, उनमें कौन से PLASTIDS प्रेजेंट होते हैं? क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। और PLASTIDS का एक और फंक्शन है, these are a site of protein synthesis. Chromoplast का फंक्शन है ये, सॉरी क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन है, these are site of protein synthesis. Next is the space on the inner side. अच्छा एक मिनट, यहाँ प्रोटीन सिंथेसिस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ PLASTIDS में भी, क्लोरोप्लास्ट में भी अपना ही डीएनए और अपना ही क्या है, हमने ऊपर पढ़ा था कि अगर अपना डीएनए और अपने राइबोसोम्स हो तो वो अपना प्रोटीन बना सकते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया जैसे बनाते थे। तो इसमें भी यही है, इनके पास अपना प्रोटीन और अपना डीएनए है, इसलिए अपना राइबोसोम्स और अपना डीएनए है, इसलिए अपना प्रोटीन बना सकते हैं। The space on the inner side of the PLASTIDS have various layers along with a material called stroma. बस हमें स्ट्रोमा वर्ड पता होना चाहिए क्या होता है। जो PLASTIDS है, ये मैंने PLASTIDS बनाया, PLASTIDS के इनर साइड पे एक मटेरियल प्रेजेंट होता है, एक अंदर वाली साइड पे एक मटेरियल प्रेजेंट होता है जिसको हमने स्ट्रोमा नाम दे दिया है, ठीक है, जिसको हमने स्ट्रोमा नाम दे दिया है।
ठीक है, तो plastids have their own DNA and ribosomes, मैंने बता दिया, जिसकी वजह से वो अपना प्रोटीन बना सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई हमारी PLASTIDS की बात। PLASTIDS में हमने ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट के बारे में पढ़ा, फिर हमने बोला ग्रीन कलर क्लोरोप्लास्ट की वजह से है, और मैंने बताया कि ये साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस है क्योंकि इनके पास अपना डीएनए और अपना क्या है, राइबोसोम्स है। Next is vacuoles, I think ये लास्ट ही है, उसके बाद बस एक डिफरेंस आ रहा है, तो बस एक दो मिनट में वीडियो एंड करेंगे हम। वैक्यूल्स क्या है? These are they, these are storage sacs for solid and liquid content. तो लिक्विड या सॉलिड कंटेंट जहाँ स्टोर होता है, सैक्स मतलब एक बैग जैसा, ठीक है, जहाँ लिक्विड या सॉलिड कंटेंट स्टोर होता है वो क्या है, वैक्यूल्स हैं। एनिमल Cell में क्या होता है, वैक्यूल स्मॉल इन साइज होता है और साइड पे होते हैं। एनिमल Cell में, ये एनिमल Cell का डायग्राम है, तो वैक्यूल कहीं यहाँ पे प्रेजेंट होगा, साइड पे छोटा सा, ठीक है। और प्लांट Cell में क्या होता है, प्लांट Cell में एक बिल्कुल सेंट्रल में बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, वो होता है वैक्यूल्स। और प्लांट Cell में जो न्यूक्लियस होता है वो हल्का सा साइड पे हो जाता है क्योंकि वैक्यूल बीच में आ गया, ठीक है। तो plant cells have large vacuoles which occupy nine, fifty to ninety percent of the cell volume. Fifty से नाइन्टी परसेंट की जो एरिया है वो प्लांट Cell में किसने कवर कर लिया, वैक्यूल ने करा, करा, कवर कर लिया। In plant cells vacuoles help in providing turgidity and rigidity of the cell, मतलब स्ट्रेंथ कौन प्रोवाइड कर रहा है, वो वैक्यूल्स प्रोवाइड कर रहे हैं। It also helps in storage of substances such as amino acids, sugars, organic acids and proteins. मैंने बता दिया वैक्यूल्स स्टोरेज सैक्स है, हमने यहाँ ऊपर पढ़ा है, ठीक है। तो क्या होता है, तो जितना भी अमीनो एसिड हो गया, शुगर्स हो गए, ऑर्गेनिक एसिड्स हो गया, प्रोटीन्स हो गए, जो प्लांट्स को चाहिए वो यहाँ पे स्टोर हो जाते हैं। तो ये हो गई हमारी वैक्यूल्स की बात। लास्ट हम पढ़ते हैं plant cell and animal cell का डिफरेंस, और इसके बाद आप डायग्राम करेंगे, वो आप, आप एनसीईआरटी बुक से रेफर कर सकते हैं। मैंने यहाँ डायग्राम नहीं बनाया है, एनसीईआरटी बुक से इसका डायग्राम ज़रूर कर लेना animal cell and plant cell का। ये हो गया डिफरेंस एनिमल Cell और प्लांट Cell में। प्लांट Cell में हमने पढ़ लिया है Cell वॉल प्रेजेंट होती है, एनिमल Cell में Cell वॉल एब्सेंट होती है। प्लांट Cell में लार्ज वैक्यूल होते हैं, सब पॉइंट कर चुके हैं, इसलिए हमारे लिए अब बहुत आसान हो जाएगा। एनिमल Cell में छोटा वैक्यूल प्रेजेंट होता है, small vacuoles are present. Plastids plant cell में प्रेजेंट होते हैं, PLASTIDS एनिमल Cell में एब्सेंट होते हैं। Nucleolus lies in the centre, nucleus एकदम न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियस का आउटर जो सेंट्रल लेयर होता है वो सेंटर पे प्रेजेंट होता है, और यहाँ न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस एक साइड पे प्रेजेंट होता है।
सो, इसी के साथ हमारा प्लांट Cell और एनिमल Cell का डिफरेंस हो जाता है एंड हमारा चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट है। आई होप सभी बच्चों को चैप्टर समझ आया होगा। जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी क्वेरीज हैं, कुछ डिस्कशन हो, कुछ रिव्यू देना हो, कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो do share it with your friends. तो एनीवेज, आपको ये चैप्टर लर्न करना है, ठीक है। इसकी हम बहुत जल्दी एक स्कॉलर्स क्विज ऑर्गेनाइज करेंगे। So I'll meet you again in the next video. Until then, take care everyone and thank you for watching the video.